नमस्कार, जय हिंद। देखिए, इस वीडियो का टॉपिक होगा Chicago School. ये बहुत छोटा सा एक क्रिटिकल मूवमेंट है, क्रिटिकल स्कूल है, स्कूल ऑफ क्रिटिक्स है। तो बहुत छोटा सा है, बहुत छोटा सा टॉपिक होगा, दस मिनट में हम लोग डिस्कस कर लेंगे। आज पाँच जनवरी है, ठंड बहुत ज़्यादा है और निश्चित रूप से आप लोग घर में रहें, सुरक्षित रहें, आवश्यकता हो तभी बाहर निकलें, गर्म कपड़े खूब पहनें और सुरक्षित रहें। ठीक है, चलते हैं, डिस्कस करते हैं Chicago School ऑफ क्रिटिसिज्म। ठीक है, इसको सिंपली Chicago School कहते हैं या Chicago School ऑफ क्रिटिसिज्म कहते हैं। ठीक है, आगे बातचीत करेंगे। That is Chicago critics are the Chicago school was a group of formalist American literary critics. ठीक है, फॉर्मलिस्ट क्रिटिक्स वो होते हैं जो फॉर्म पर बेस्ड, यानी कि फॉर्म से रिलेटेड, यानी कि लिटरेरी फॉर्म जो होती है या फिर जो लिटरेरी टेक्स्ट है उसके फॉर्म्स की स्टडी करते हैं। ठीक है, on the base of form उसकी स्टडी जब होती है उसको फॉर्मलिस्ट क्रिटिक कहते हैं। ठीक है, तो ये फॉर्मलिस्ट क्रिटिक्स का एक अमेरिकन क्रिटिक्स का ग्रुप था। इस ग्रुप में जो है Richard Macon, Richard Macon, Elder Olson, Ronald Selman, Ronald Selman Crane, ठीक है, आर एस क्रेन भी इनको शॉर्ट में कहते हैं। आर एस क्रेन ज़्यादा जगह आपको लिखा मिलेगा, रॉबर्ट सालमन क्रेन कम लिखी मिल, लिखा मिलेगा। ठीक है, and Bernard Weinberg and Norman MacLean. ठीक है, तो ये कुल मिलाकर के पांच मेजर क्रिटिक्स हैं जिनको मिलाकर के एक ग्रुप बनता है जिसको शिकागो क्रिटिक्स कहा जाता है। They were associated from uh, the 1940s with the University of Chicago. ये सारे के सारे यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो से संबंधित थे। यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो के uh, लगभग स्कॉलर्स और टीचर्स थे। ठीक है, 1940s में ये वहाँ पर एसोसिएटेड थे। And they exerted a significant influence on the development of American criticism the second half of the twentieth twentieth century के सेकेंड हाफ में इनका बड़ा ही इन्फ्लुएंशियल योगदान रहा अमेरिकन लिटरेरी क्रिटिसिज्म के डेवलपमेंट में। They are pluralist. Pluralist का मतलब है कि जो कई चीज़ों को एक साथ शामिल करने वाले होते हैं। ठीक है, they are plural pluralist and the followers of Aristotelian thought. जो अरिस्टोटल थे, Greek thinker and philosopher and critic.
अरस्तु, अरिस्टोटल, उनके थॉट्स को, उनके विचारों को फॉलो करने वाले थे। So they were called Aristotelian और मोर एक्यूरेटली नियो एरिस्टोटेलियन। तो इन्हीं को क्या कहा जाता है? Chicago critic, the Chicago school of critics, Aristotelian critics या फिर नियो अरिस्टोटेलियन क्रिटिक्स, ये सारे नाम इन्हीं को दिए जाते हैं। शिकागो नाम इसलिए यूज़ किया जाता है क्योंकि ये सभी के सभी शिकागो यूनिवर्सिटी से रिलेटेड थे, अरिस्टोटल को फॉलो करते हैं, उनके थॉट्स को फॉलो करते हैं, इसलिए इनको एरिस्टोटेलियन या नियो अरिस्टोटेलियन कहा जाता है। Because of their concern with the form and genre, ठीक है, जो फॉर्म और जॉनरा से संबंध था इनका, ठीक, वो अरिस्टोटेलियन थिंकर से, थिंकिंग से बिलोंग करते थे, इसलिए इनको अरिस्टोटेलियन या फिर नियो अरिस्टोटेलियन कहा जाता है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। That is their approach emphasized an evaluation of the author's solutions to specific problems in the construction of a text. ठीक है, ये किस बात का इवेल्युएशन करते हैं? इनका जो एम्फेसिस होता है वो इस बात के इवेल्युएशन पर होता है कि आथर किसी स्पेसिफिक प्रॉब्लम का कैसे सॉल्यूशन देता है आ, किसी टेक्स्ट के कंस्ट्रक्शन में, किसी टेक्स्ट को कंस्ट्रक्ट करने में, किसी लिटरेरी टेक्स्ट को, किसी लिटरेरी आर्ट को कंस्ट्रक्ट करने में, किसी पोएम को लिखने में, किसी नॉवेल को लिखने में, किसी प्ले को लिखने में जो प्रॉब्लम्स होती हैं उन प्रॉब्लम्स को किस तरीके से वो सॉल्व करता है राइटर, ठीक है, उसका क्या सॉल्यूशंस होते हैं, क्या अप्रोचेस होते हैं, उस पर इनका जो एक फोकस होता है वो देखने को मिलता है। ठीक है, and one of the most complete discussion of the Chicago critics is find in Critics and Criticism, Ancient and Modern, 1952. It was an anthology of critical essays which was edited by uh, R.S. Crane, edited by R.S. Crane. पूरा नाम इनका क्या था हम लोग पीछे पढ़ चुके हैं, आर एस क्रेन। ठीक है, आर एस क्रेन ने इसको एडिट किया था। यहां पर इनके विचारों का पूरा डिस्कशन, प्रॉपर डिस्कशन देखने को मिलता है। A full exposition of theoretical basis of the group Group's method is to be found in Crane's study, The Language of Criticism and the Structure of Poetry. और इस ग्रुप के जो थिएट्रिकल थियोरेटिकल बेसिक्स थे वो आपको क्रेन के ही, आर एस क्रेन के ही दूसरे इंपॉर्टेंट वर्क में देखने को मिलेगा, जिसका टाइटल है the language languages of criticism and structure of poetry, जो कि 1953 में पब्लिश हुआ था। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट जो क्रिटिक है जो इस ग्रुप का, दैट इज आर स्क्रीन। ठीक है, and Wynne C Booth, one of the second generation Chicago critics. ठीक है, दूसरे सेकंड जनरेशन के क्रिटिक्स थे, उनके एक, उनका भी एक वर्क यहाँ आपको देखने को मिलेगा। Generation Chicago critics applied the group's principles to fiction. ठीक है, पहले तो इन लोगों ने पोएट्री पर डिस्कशन किया जो फर्स्ट जनरेशन के थे। सेकंड जनरेशन में एक दूसरे क्रिटिक आए जिनका नाम था वाइनी सी बूथ। उन्होंने इसको, इनके प्रिंसिपल्स को जो कि फिक्शन पर है उस पर अप्लाई किया और एक वर्क लिखा जिसको कहते हैं रेटोरिक ऑफ फिक्शन, 1961 में पब्लिश हुआ। ठीक है, and expanded its theories in later works moving from poetics to rhetoric. ठीक है, ये इनकी प्रॉपर स्टडी देखने को मिलती है। And this is the brief detail about Chicago critics and Chicago school, Chicago school of criticism. ठीक है, तो ये छोटी सी जानकारी, थोड़ी सी जानकारी थी about Chicago school. Next topic आपका जो होगा वो होगा मिथ क्रिटिसिज्म, और इसके बाद केवल मिथ क्रिटिसिज्म और ह्यूमनिस्ट क्रिटिसिज्म, यही दो टॉपिक्स आपके थर्ड पेपर में और बचते हैं। देयर आफ्टर हम लोग एक बार थोड़ी सी चर्चा प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म पर भी करेंगे और प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म एक का करके हम लोग देखेंगे सामने और उसी पर बेस्ड आपकी चीज़ें होंगी। तो मिथ क्रिटिसिज्म है और नेक्स्ट जो लेक्चर्स हैं आपको मे भी एक दो दिन रुक करके मिलेंगे। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि थोड़ा सा जैसे अभी बेसिकली अब आपका बहुत कम बचा है और नेक्स्ट कुछ वीडियोस संभव है कि मैं अब आपको ड्रामा से रिलेटेड दे दूं, जो आपका फाइनल सॉल्यूशन है, फाइनल सॉल्यूशन पर हम लोग चर्चा कर लें, या फिर ये जो दो टॉपिक बचे हुए हैं उन पर चर्चा करेंगे। लेकिन बहुत फटाफट जो है आपको मिलते रहेंगे। बस दो कुछ ही बचे हैं, दो प्लेस बचे हैं, दो टॉपिक थर्ड पेपर में, प्लस एक प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म और एक ऐसे आपका जो प्रोज फिक्शन का पार्ट है फर्स्ट एंड सेकंड पेपर का, वो बचा हुआ है, that is everybody's protest novel. ठीक है, वैसे एक वर्क हम लोग छोड़ सकते थे लेकिन नहीं छोड़ेंगे क्योंकि पूरा करना है, पूरा पढ़ना है। So this is all about that. Thank you, thank you for watching.